नमस्कार, मैं प्रिया, धड़ाधड़ 30 खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश प्रदेश की अब तक की प्रमुख खबरों को। शिल्पा शेट्टी और उनके पति राज कुंद्रा की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही है। पोर्नोग्राफी केस में महीनों बाद मिली जमानत के बाद घर पहुंचे राज कुंद्रा एक नए मामले को लेकर सुर्खियों में है। मुंबई के बांद्रा पुलिस स्टेशन में शिल्पा शेट्टी और उनके पति राज कुंद्रा के खिलाफ धोखाधड़ी का मामला दर्ज हुआ है। पीड़ित ने शिल्पा और राज के साथ दो अन्य लोगों पर 1.51 करोड़ रुपए की धोखाधड़ी का आरोप लगाया है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने शनिवार को भोपाल में भारतीय पशु चिकित्सा संघ की महिला विंग के एक सम्मेलन को संबोधित करते हुए कहा कि गायों का गोबर और मूत्र राज्य और देश की अर्थव्यवस्था को मजबूत करने में मदद कर सकते हैं। बता दें कि भोपाल स्थित कामधेनु भवन में आयोजित महिला पशु चिकित्सकों के 2 दिवसीय राष्ट्रीय सम्मेलन शक्ति 2021 का केंद्रीय मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला ने आज शुभारंभ किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू को उनकी जयंती पर 14 नवंबर को श्रद्धांजलि दी है। पीएम नरेंद्र मोदी ने ट्वीट कर लिखा, पंडित जवाहरलाल नेहरू जी को उनकी जयंती पर श्रद्धांजलि। इस साल भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू की 132वीं जयंती है। पंडित जवाहरलाल नेहरू का जन्म 14 नवंबर 1889 को इलाहाबाद में हुआ था। जवाहरलाल नेहरू की जयंती को भारत में बाल दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगर आप भी अपनी बेटे के भविष्य को लेकर चिंतित हैं तो अब आपको बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि केंद्र सरकार एक ऐसी स्कीम के बारे में बताने जा रहे हैं आज हम, जिससे आपको बेटी की पढ़ाई या शादी के बारे में पूरे 15 लाख रुपए मिलेंगे। इस सरकारी स्कीम का नाम सुकन्या समृद्धि योजना है। आपको बता दें कि इस योजना में आपको मिनिमम 250 रुपए का निवेश करना होगा और आप अधिकतम 1,50,000 रुपए का निवेश कर सकते हैं। भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व बल्लेबाज VVS Laxman national cricket academy का चार्ज संभालेंगे। इस बात की पुष्टि बीसीसीआई अध्यक्ष सौरव गांगुली ने की है। दरअसल सौरव गांगुली हमेशा से यह चाहते थे कि खेल को बेहतर बनाने के लिए सिस्टम में पूर्व अनुभवी क्रिकेटर्स होने चाहिए। उनकी इसी सोच के चलते राहुल द्रविड़ को भारतीय क्रिकेट टीम के कोच के रूप में बनाया गया है और अब लक्ष्मण एनसीए की कमान संभालेंगे। भारत की यात्रा करने वाले 5 साल से कम उम्र के बच्चों को आगमन से पहले अपने और बाद में कोविड टेस्ट कराने की छूट दी गई है। केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने इसकी जानकारी दी है। हालांकि अगर वो आगमन या फिर होम क्वारंटीन अवधि के दौरान उनमें कोरोना वायरस के लक्षण पाए जाते हैं तो उन्हें प्रोटोकॉल के अनुसार टेस्ट और इलाज करवाना होगा। भारत यात्रा के दौरान यात्रियों को यात्रा से पहले और फिर यहां पहुंचकर कोविड टेस्ट करवाना जरूरी है। बॉलीवुड अभिनेता सोनू सूद की बहन मालविका सूद पंजाब विधानसभा चुनाव लड़ने जा रही हैं। इस बात का ऐलान खुद अभिनेता सोनू सूद ने ही रविवार को किया है। हालांकि वो किस पार्टी की तरफ से चुनावी मैदान में उतरेंगी, इसकी जानकारी सूद ने नहीं दी है। इससे पहले खबरें आ रही थी कि सूद भी आम आदमी पार्टी में शामिल हो सकते हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने उन्हें देश का मेंटोर पहल का ब्रांड एम्बेसडर घोषित किया था।
किसान आंदोलन, लखीमपुर कांड और महंगाई की वजह से आलोचनाओं का सामना कर रही भारतीय जनता पार्टी के लिए राहत की बात यह है कि अब भी उत्तर प्रदेश चुनाव में जीत दर्ज करती नजर आ रही है। उत्तर प्रदेश में अगले साल विधानसभा चुनाव है और सर्वे में एक बार फिर से वहां भाजपा की सरकार बनती दिख रही है। एबीपी न्यूज सी वोटर के सर्वे में यूपी की जनता ने एक बार फिर से भाजपा पर भरोसा तो जताया, मगर सितंबर अक्टूबर के मुकाबले नवंबर में जनता का मिजाज काफी बदला भी है। लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के अध्यक्ष चिराग पासवान की मुलाकात हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से हुई है। चिराग ने ट्विटर पर इसकी जानकारी साझा की। उन्होंने पीएम से मुलाकात की तस्वीर भी शेयर की है। इसके साथ ही चिराग ने लिखा कि हाल ही में प्रधानमंत्री के साथ उनकी मुलाकात हुई और पीएम मोदी ने उनका कुशल क्षेम पूछा है। चिराग ने अपने ट्वीट में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तारीफ भी की। पटना में अभी 2 बस स्टैंड है जहां से लोग बस पकड़ते हैं और अपने गंतव्य स्थान तक जाते हैं। एक तो गांधी मैदान स्थित बांकीपुर सरकारी बस स्टैंड और दूसरा बैरिया स्थित पाटलिपुत्र अंतर्राज्यीय बस स्टैंड। लेकिन यह जानकर खुशी होगी कि अब तीसरे बस स्टैंड की तैयारी सरकार कर रही है। बालू खनन और परिवहन में एकाधिकार समाप्त करने के लिए नदी घाटों का सर्वेक्षण कराया जा रहा है। नई बालू नीति 2019 के तहत पटना में 51 खनन घाट निर्धारित करने का प्रस्ताव है। पटना से सटे भोजपुर में 70 और सारण जिले में मात्र 3 घाट हो सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट से बालू घाट की बंदोबस्ती करने के लिए सरकार को हरी झंडी मिलने के बाद नई बालू नीति के तहत एक व्यक्ति या फर्म को अधिकतम 2 घाट की बंदोबस्त दी जा सकती है। लोजपा रामविलास प्रमुख चिराग पासवान ने उत्तर प्रदेश की 430 विधानसभा सीटों पर चुनाव लड़ने का ऐलान किया है। हालांकि उन्होंने ये भी कहा है कि कुछ क्षेत्रीय दलों से उनकी बात चल रही है। गठबंधन नहीं होने की स्थिति में वो 430 विधानसभा सीटों पर अपने उम्मीदवार खड़े करेंगे। एक सवाल के जवाब में चिराग पासवान ने कहा कि उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में गठबंधन के लिए किसी भी राष्ट्रीय दल से उनकी कोई बातचीत फिलहाल नहीं है। वो जल्द यूपी के दौरे पर जाएंगे। देश में कोरोना टीकाकरण अभियान को और मजबूती देने के लिए सरकार हर घर दस्तक अभियान की शुरुआत कर चुकी है। शुक्रवार को स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के एडिशनल सेक्रेटरी मनोहर अगनानी ने कहा है कि हमने घर घर जाकर वैक्सीन लगाने का काम शुरू कर दिया है। अगनानी ने बताया कि हमारे हेल्थ वर्कर्स भारत भर में पात्र लोगों का घर घर जाकर टीकाकरण करेंगे, जिसमें उन जिलों पर विशेष ध्यान दिया जाएगा जहां अभी 50% से कम योग्य आबादी का टीकाकरण किया गया है। भारत में पिछले 24 घंटे में कोरोना वायरस संक्रमण के 11,271 नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके साथ ही सक्रिय मामलों की संख्या में कमी देखने को मिली है। स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक पिछले 24 घंटे में सक्रिय मामलों की संख्या पिछले 522 दिनों में सबसे कम है। वहीं कोरोना से जान गंवाने वालों की बात करें तो एक दिन में 285 लोगों ने कोविड-19 की वजह से जान गंवाई है। रूस ने भारत को S-400 missile defence system की डिलीवरी शुरू कर दी है। इस बात की जानकारी Federal Service for Military Technical Cooperation के निदेशक दिमित्री शुगेव ने दुबई एयर शो में दी है। शुगेव ने कहा है कि भारत को S-400 air defence system की सप्लाई शुरू हो चुकी है और समय पर पहुंचाई जा रही है। FSMTC रूसी सरकार का मुख्य रक्षा निर्यात नियंत्रण संगठन है।
भाकपा माओवादी केंद्रीय समिति का एक शीर्ष सदस्य मिलिंद तेल तुंडवट, जिसने 50 लाख रुपए की लूट की थी, वो उन 26 माओवादियों में शामिल है जिनकी गढ़चिरौली जिले में सुरक्षा बलों ने जिनकी जान ले ली है। मंत्री दिलीप वलसे पाटिल ने रविवार को इसकी जानकारी दी। इसमें 4 महिला नक्सली भी शामिल है। इसके अलावा 13 नक्सलियों के सिर पर भारी इनाम था और नक्सल प्रभावित जिले और आसपास में सक्रिय विभिन्न दलम के कम से कम 3 कमांडर थे। दिल्ली में अगले कुछ दिनों तक प्रदूषण के प्रकोप से राहत मिलती नहीं दिख रही है। हवा के सुस्त रफ्तार के साथ ही कोहरा प्रदूषण की मुसीबत और बढ़ाएगा। इस दौरान हवा की गंभीर या बेहद खराब श्रेणी में रहने की आशंका है। दिल्ली में बढ़ते प्रदूषण को लेकर पर्यावरण मंत्री गोपाल रॉय ने कहा है कि 17 नवंबर तक के लिए सभी कंस्ट्रक्शन के काम को बंद कर दिया गया है। दक्षिण केरल में रविवार को लगातार दूसरे दिन भारी बारिश जारी रही, जिससे राज्य की राजधानी तिरुवनंतपुरम के कई इलाके जलमग्न हो गए हैं, जबकि कोल्लम जिले के कुछ हिस्सों में सड़कें भी अवरुद्ध हो गई हैं। अरब सागर के दक्षिण पूर्वी क्षेत्र में तेज पश्चिमी हवाएं और एक चक्रवाती परिसंचरण बना, जिससे भारी बारिश हुई। रविवार को श्रीनगर शहर में न्यूनतम तापमान माइनस के नीचे चला गया, जबकि लद्दाख के द्रास शहर में 0 से 12.2 नीचे दर्ज किया गया। मौसम विभाग की तरफ से जारी बयान में कहा गया है कि इस मौसम में पहली बार आज श्रीनगर शहर में न्यूनतम तापमान हिमांक बिंदु से नीचे चला गया है। मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह को कांग्रेस ने देशव्यापी आंदोलन की समिति का प्रमुख बनाया है। इन आंदोलनों को धार देने की जिम्मेदारी उनकी है, लेकिन उनके सियासी एजेंडे में इन दिनों सबसे ऊपर खजुराहो संसदीय क्षेत्र का पन्ना जिला है। यही कारण है कि सियासी गलियारे में एक और सवाल उठ रहा है कि राष्ट्रीय आंदोलन की जिम्मेदारी संभालने वाले सिंह के एजेंडे में आखिर सबसे ऊपर पन्ना ही क्यों है। भारतीय ऑटोमोबाइल मार्केट में पिछले कुछ सालों से प्रीमियम हैचबैक सेगमेंट का अहम योगदान रहा है। हालांकि कॉम्पैक्ट एसयूवी के तेजी से बढ़ रहे क्रेज के चलते प्रीमियम हैचबैक गाड़ियों की बिक्री प्रभावित हुई है। हालांकि अभी भी कई ग्राहक हैं जो प्रीमियम हैचबैक के दीवाने हैं। यहां हम आपको अक्टूबर 2021 में भारत में बिकने वाली टॉप 3 प्रीमियम हैचबैक गाड़ियों के बारे में बता रहे हैं। विशाखापट्टनम के बंदरगाह शहर के कई हिस्सों में रविवार सुबह भूकंप के हल्के झटके महसूस किए गए। नेशनल सेंटर फॉर सिस्मोलॉजी ने कहा है कि रिक्टर स्केल पर भूकंप की तीव्रता 1.8 मापी गई है। Peda Waltair, Akkayyapalem, Sagar Nagar, MVP colony, one town, Kanchara Palem और विशाखापट्टनम और इसके आसपास के अन्य इलाकों में झटके की सूची मिली है। 10वीं और 12वीं सीबीएसई बोर्ड के 20 लाख से अधिक छात्र बोर्ड परीक्षा में शामिल होने जा रहे हैं। बोर्ड परीक्षा का पहला चरण इसी महीने 16 और 17 नवंबर से शुरू हो रहा है। 12वीं की परीक्षाएं 16 और 10वीं बोर्ड की परीक्षाएं 17 नवंबर से शुरू होगी। बोर्ड ने इस बार परीक्षाओं के पैटर्न में भी बदलाव किया है। बोर्ड ने अपनी नीतियों में बदलाव करते हुए और इसी के तहत अब देश भर के छात्रों के मूल्यांकन को 2 बार बोर्ड परीक्षा ली जा रही है। उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और बसपा प्रमुख मायावती की मां का निधन हो गया है। उन्होंने शनिवार 13 नवंबर को दिल्ली के एक अस्पताल में अंतिम सांस ली। बताया जा रहा है कि 14 नवंबर को दिल्ली में उनका अंतिम संस्कार किया गया है। ये जानकारी बसपा के राष्ट्रीय महासचिव सतीश चंद्र मिश्र ने दी है।
उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी में हुई हिंसा में एक बड़ा अपडेट मिला है। किसानों को रौंदते हुए जो जीप चली गई थी उसके ड्राइवर का फोन लखनऊ पुलिस ने बरामद कर लिया है। फोन को जांच के लिए फॉरेंसिक लैब भेज दिया गया है। हरिओम मिश्रा केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र टेनी का ड्राइवर था। हिंसा में हरिओम मिश्रा की जान चली गई थी। सरकार घरेलू सौर सेल और मॉड्यूल विनिर्माण के लिए उत्पादन आधारित प्रोत्साहन योजना के तहत वित्त पोषण बढ़ाकर 24,000 करोड़ रुपए करेगी। अब यह राशि 4,500 करोड़ रुपए है। बिजली और नवीन तथा नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री RK Singh ने कहा है कि हम सोलर सेल और मॉड्यूल्स के लिए 4,500 करोड़ रुपए की PLI योजना लेकर आए हैं। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत पंजीकरण कराने वाले किसानों की संख्या में खरीफ मौसम 2018 के मुकाबले 2021 में करीब 30% की गिरावट दर्ज की गई है। कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक PMFBY के तहत खरीफ मौसम 2018 में 2.16 करोड़ किसानों ने रजिस्ट्रेशन कराया था, जो खरीफ मौसम 2021 में घटकर 1.50 करोड़ हो गया। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल के हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम रानी कमलापति के नाम पर कर दिया गया है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने इस फैसले के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आभार माना है। वहीं भाजपा ने आतिशबाजी कर प्रसन्नता जाहिर की है। ज्ञात हो कि हबीबगंज रेलवे स्टेशन को भव्य रूप दिया गया है और उसका प्रधानमंत्री मोदी लोकार्पण करने वाले हैं। स्टेशन का नाम जनजातीय वर्ग के गोंड समाज की रानी कमलापति नाम पर किया गया है। आयकर विभाग ने रविवार को कहा कि करदाता अब इलेक्ट्रॉनिक तरीके से रिटर्न दाखिल करने वाले यानी कि फाइलिंग पोर्टल पर नए वार्षिक सूचना विवरण को हासिल कर सकते हैं। इसमें ब्याज, लाभांश, प्रतिपूर्तियां और म्यूचुअल फंड लेन देन और विदेशों में धन प्रेषण जैसी जानकारियों की अतिरिक्त श्रेणियां शामिल है। भारत के मुख्य न्यायाधीश NV Ramana ने रविवार को कहा कि न्यायपालिका को संवेदनशील और कठिनाइयों से अवगत होना चाहिए। Pan India legal awareness and outreach अभियान के समापन के मौके पर चीफ जस्टिस ने कहा कि न्यायपालिका समाज का हिस्सा है और वो लोगों से जुड़ी हुई है, इसलिए उसे संवेदनशील होने की जरूरत है। उन्होंने आगे कहा कि न्यायपालिका को पीड़ित और आरोपी के बारे में संज्ञान लेने की जरूरत है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है दीपेंद्र कुमार, ज्ञान चौधरी, राशिद आलम, नुन्नू कुमार, राकेश कुमार, सुषमा कुमारी, नवीन मिश्रा, नीतीश कुमार, बी कुमार, मोहम्मद शाहिद कमल, जितेंद्र ठाकुर, विकास कुमार, नंद कुमार सिंह। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे, हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार अब तक के प्रधानमंत्रियों में से सबसे बेहतर प्रधानमंत्री कौन रहे हैं? अपने जवाब हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।